Friends, welcome all of you Quality in Facts. दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं multi-culturalism को। बहुसंस्कृतिवाद क्या है, बहुसंस्कृतिवाद से जुड़े हुए विभिन्न विद्वानों को और उनके विचारों को यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, बहुसंस्कृतिवाद एक ऐसी विचारधारा है जो किसी एक राष्ट्र में विभिन्न संस्कृतियों के लोगों का आपसी सौहार्द व सद्भाव से मिलजुल कर जीवन बिताना संभव बनाती है। इसमें धर्मनिरपेक्षता, सर्वधर्म समभाव, अल्पसंख्यकों के सुरक्षा के उपाय व राजनीतिक अधिकार शामिल है तथा इसमें उप संस्कृतियों के असंतोष व विद्रोह, अलगाववाद, नस्लीय धार्मिक घृणा व सांप्रदायिकता से जुड़े मुद्दे भी शामिल हैं। इसकी प्रमुख विषय वस्तु अनेकता में एकता है। बहुसंस्कृतिवाद दृष्टिकोण का तात्पर्य संस्कृतियों की अनेकता का सकारात्मक प्रसार तथा भिन्न-भिन्न संस्कृतियों को पहचान और सम्मान का अधिकार प्रदान करना है। तो बेसिकली multi-culturalism का मतलब क्या हुआ? multi-culturalism का मतलब हुआ जहां पे दो से ज़्यादा कल्चर होते हैं, ठीक है, जहां पे दो से ज़्यादा कल्चर होते हैं, उन कल्चर्स के बीच, दो से ज़्यादा कल्चर्स के बीच क्या है, कोऑर्डिनेशन बिठाना, उनके बीच अच्छे संबंध स्थापित करना, ठीक है, उनके बीच सौहार्द और सद्भाव को बनाना, ठीक है। इसमें क्या है, धर्मनिरपेक्षता जैसे सिद्धांतों को अपनाया जाता है, ठीक है। इसमें क्या है, धर्मनिरपेक्षता जैसे विचारों को अपनाया जाता है ताकि सारे के सारे जो कल्चर है वो धर्मनिरपेक्ष रूप से एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो पाए, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, जहाँ पे multi-culturalism होता है, जहाँ पे दो से ज़्यादा संस्कृतियाँ होती है, वहाँ पे डेफिनेटली विद्रोह भी होते हैं, वहाँ पे संस्कृतियों के आधार पे असंतोष भी कई बार फैल जाते हैं। अलगाववाद, पंजाब का अलगाववाद आप देख सकते हैं कि अलग से खालिस्तान की जैसे मांग उठाई गई थी, उसी तरीके से नस्लीय, धार्मिक घृणा, सांप्रदायिकता जैसे मुद्दे भी यहाँ पे उभरना लाजमी है, यानी उभर सकते हैं मल्टीकल्चरल जो स्टेट होता है, ठीक है। और इसकी जो प्रमुख विषय वस्तु है वो है अनेकता में एकता, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। जैसे कि इंडिया एक मल्टीकल्चरल नेशन है क्योंकि यहाँ पे एक से ज़्यादा राष्ट्र है, एक से ज़्यादा धर्मों के लोग यहाँ पे हैं, जाति के लोग हैं, संप्रदाय के या ट्राइब्स के लोग हैं, तो ये अनेकता में एकता को अपने अंदर समाहित करता है multi-culturalism. ये एक ऐसी विचारधारा है जो समाज के गैर प्रमुख लोगों के हितों को दर्शाता है।
इसमें अल्पसंख्यक, अप्रवासी, शरणार्थी तथा गैर प्रभावी समूह आते हैं। तो multi-culturalism के अंदर कौन निर्माण करते हैं मल्टीकल्चर का? वही लोग या तो बाहर से आकर जो यहाँ बस गए हैं, जिनका अपना एक रहन सहन था, अपना एक प्रकार का कल्चर था, या इसमें अल्पसंख्यक हो सकते हैं, अल्पसंख्यक भाषाई हो सकते हैं, अल्पसंख्यक धर्म के आधार पे हो सकते हैं या जाति के आधार पे हो सकते हैं। हालाँकि बहुसंस्कृतिवाद समाज पुराने समय में विद्यमान थे, परंतु सोलहवीं शताब्दी के अंत तथा सत्रहवीं शताब्दी के शुरुआत में अपने शिखर पर था, परंतु ये शब्द बहुसंस्कृतिवाद हाल ही की उत्पत्ति है। यानी ये क्या है, ये एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है multi-culturalism. हालाँकि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में multi-culturalism देखने को आपको मिलता था यूरोप के अंदर, ठीक है। बहुसंस्कृतिवाद शब्द का उदय, तो यहाँ पे ये वर्ड आया कहाँ से है? इसका प्रथम बार प्रयोग 1965 में कनाडा के, कनाडा में सांस्कृतिक भिन्नता के संदर्भ में किया गया था। कनाडा के अंदर क्या है, जो डाइवर्सिटी थी, कल्चरल डाइवर्सिटी, उसके लिए ये शब्द सबसे पहले प्रयोग किया गया था। 1970 के दशक में ऑस्ट्रेलिया ने भी स्वयं को एक बहुसांस्कृतिक राष्ट्र घोषित किया कि हमारे पास एक से ज़्यादा राष्ट्र ऑस्ट्रेलिया में बसते हैं, एक से ज़्यादा धर्म जाति के लोग यहाँ पे बसते हैं। 1971 में बहुसंस्कृतिवाद को औपचारिक तौर पर कनाडा की जननीति में शामिल किया गया। 1971, तो पैंसठ में सबसे बार पहली बार प्रयोग किया गया और 1971 में इसने खुद को एक मल्टीकल्चरल स्टेट घोषित किया अपनी नीति के द्वारा। 1988 बहुसांस्कृतिक कानून बना पहली बार किसी देश में। 1988 में बहुसंस्कृतिवाद का कानून बना। 1990 के दशक में बहुसांस्कृतिक शब्द राजनीतिक बहस के क्षेत्र में प्रभावी रूप से उभरा और multi-culturalism, अब देखिए multi-culturalism, लिज्म यानी आईएसएम, इसमें क्या है, वाद लग रहा है, वाद लग रहा है, दैट्स मीन ये एक प्रकार की विचारधारा है। विचारधारा किसी ना किसी राजनीतिक दलों के साथ जुड़ी होती है, किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ जुड़ी होती है। तो 1990 के दशक के बाद क्या है, इसने राजनीति में अपना रुख लेना शुरू किया और राजनीति में multi-culturalism के आधार पे वोट मांगे जाने लगे। इंडिया में आप देखते हैं 1990 के बाद देखते हैं तो गठबंधन की राजनीति आती है और यहाँ पे जाति के आधार पे, नस्ल के आधार पे, या फिर आप देखते हैं यहाँ पे धर्म के आधार पे एक पॉलिटिसाइजेशन शुरू होने लगा, राजनीतिकरण शुरू होने लगा लोगों का। और यहाँ पे कुछ पार्टीज ऐसी भी उभरी पूरे दुनिया की अगर मैं बात करूँ तो पूरी दुनिया में उभरी जिन लोगों ने multi-culturalism को अपने विचार, अपने आइडियोलॉजी, अपना जो उनका मैनिफेस्टो था उसका आधार बनाया। कैसे? उन्होंने बोला कि हम सभी धर्मों के लोगों को साथ लेके चलेंगे, हम सभी जातियों के, सभी एथनिक जो आपके नेशन से उनको साथ लेके चलेंगे, ठीक है, सबका साथ सबका विकास। तो ये multi-culturalism का एक एग्जाम्पल आप इंडिया में देख सकते हैं, सबका साथ सबका विकास। हालांकि ये सभी दलों को साथ लेने की बात यहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन इंडिया में जितने भी दल हैं बेसिकली वो स्पेसिफिक आइडियोलॉजी, स्पेसिफिक रीजन या स्पेसिफिक धर्म से संबंधित है। आरएसएस, बजरंग दल या फिर आप देखोगे मुस्लिम लीग, ये जितने भी प्रकार की पॉलिटिकल पार्टीज है, सबका साथ सबका विकास, तो ये अलग-अलग धर्म, अलग-अलग रीजन और ये multi-culturalism से जुड़ी हुई है। तो इस तरीके से 1990 के बाद इसने अपना रुख अपनाना शुरू किया। बहुसंस्कृतिवाद 1980 के बाद, 1980 के बाद बहुसंस्कृतिवाद तीव्र गति से विकसित हुआ और पाश्चात्य जगत में एक केंद्रीय विषय बन गया, एक सेंट्रल पॉइंट ये बन गया जिसके इर्द गिर्द राजनीति की जाने लगी। साम्यवाद के पतन के बाद नृजातीय राष्ट्रवाद यानी एथनिक नेशनलिज्म पूर्वी यूरोप में एक सशक्त विचारधारा बनकर उभरा, जिसके कारण पूरी पूर्वी यूरोप में अप्रवासियों और अल्पसंख्यकों के समक्ष अनेक समस्याएं उत्पन्न होने लगी। तो 1989 जो कि बर्लिन की वॉल का गिरना एक संकेत था कि वर्ल्ड जो कोल्ड वॉर है वो खत्म हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हुआ क्या, 1989 के बाद क्या है, लिबरलिज्म पूरी दुनिया में एक सशक्त विचारधारा बनकर उभरा और साम्यवाद का पतन हो गया। अब साम्यवाद का पतन होने से क्या है, सबसे पहले तो जर्मनी का एकीकरण हुआ 1989 से। जर्मनी का एकीकरण, पूर्वी और पश्चिमी जो जर्मनी था, इनकी अलग-अलग जो आइडियोलॉजी के ऊपर ये चल रहा था, ये क्या है, एकीकृत हो गया। और अब यहाँ पे साम्यवाद वर्सेस पूंजीवाद जैसी कोई भी विचारधारा नहीं थी, कोई भी विचारधारा नहीं थी। और यहाँ पे क्या होने लगा, यहाँ पे एथनिक नेशनलिज्म स्ट्रांग होने लगा। एथनिसिटी आई होप आपको पता होगा, एथनिक का मतलब होता है सजातीय राजनीति। जैसा कि नेशनलिज्म है इंडिया में, वैसे ही यूरोप के अंदर 1989 में शुरू हुआ था, जो कि भारत में 2014 के बाद शुरू हुआ, ठीक है। तो उस टाइम हुआ क्या था कि जैसे जर्मनी के अंदर क्या है, जो जर्मन लोग हैं, जो जर्मन बोलते हैं, उन लोगों को क्या है, स्पेसिफिक आ, उनको क्या है एडवांटेज मिलने लगा वहाँ पे जर्मन लैंग्वेज का। इंग्लैंड के अंदर देखते हैं तो इंग्लिश लोगों को वहाँ पे उसका एडवांटेज मिलने लगा। फ्रांस के अंदर फ्रेंच लोगों को। तो इस तरीके से क्या है, कोल्ड वॉर के ख़त्म होने के बाद एथनिक नेशनलिज्म बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया। उसके कारण हुआ क्या, इंग्लैंड के अंदर जो फ्रेंच लोग थे, इंग्लैंड के अंदर जो जर्मन लोग थे, उन लोगों का क्या है, भाषाई आधार पे शोषण होने लगा, उन लोगों के साथ भेदभाव होने लगा। और वो जो वहाँ पे अल्पसंख्यक थे, भाषाई अल्पसंख्यक थे इंग्लैंड में, उन लोगों के अंदर हीनता की भावना आने लगी, या फिर उन लोगों के अंदर क्या है, इनसिक्योरिटी की भावना आने लगी कि हम हम तो खतरे में हैं, हम अल्पसंख्यक हैं। और इस तरीके से वहाँ पे क्या है, multi-culturalism जैसे नारे दिए जाने लगे कि सभी कल्चर के लोगों को इक्वल वेटेज दो, ऐसा नहीं कि इंग्लिश लोगों को ही ज़्यादा वेटेज देना है। अनेक देशों में स्वायत्तता और अलगाववाद जैसी समस्याएँ उत्पन्न होने लगी। इसके कारण, किसके कारण कि वहाँ पे स्पेसिफिक धर्म के लोगों को, स्पेसिफिक जाति या स्पेसिफिक भाषा के आधार पे लोगों को क्या है, वहाँ पे तवज्जो दी, दी जाने लगी। उसके कारण होने क्या लगा, वहाँ पे एक तो स्वायत्तता की मांग, ऑटोनॉमी की मांग उठने लगी। इंडिया के अंदर आप ऑटोनॉमी की मांग देखोगे तो बहुत से स्टेट आपको देखने को मिलेंगे। कश्मीर के अंदर तो ऑटोनॉमी की मांग बहुत पहले से चल रही थी जम्मू कश्मीर में। उसके अलावा आप देखोगे नॉर्थ ईस्ट में ऑटोनॉमी की मांग को लेके आंदोलन चले। अलगाववाद जैसी समस्या आपको देखने को मिलती है। गोरखालैंड एक अलगाववादी आंदोलन है, आपका खालिस्तान एक अलगाववादी आंदोलन है। तो इसके पीछे बेसिकली कारण क्या था? इसके पीछे कारण था एथनिक नेशनलिज्म। एथनिक नेशनलिज्म अब इंडिया के अंदर आपने देखा होगा, इंडिया के अंदर एथनिक नेशनलिज्म है धर्म के आधार पे, ठीक है, बेसिकली धर्म के आधार पे या जाति के आधार पे, जिसके आधार पे भारत और पाकिस्तान बना, ठीक है। तो ये समस्याएँ 1980 के बाद उभर कर आई। और वहाँ पे क्या है, आप कनाडा में देखोगे, कनाडा में क्यूबेक, क्यूबेक एक प्रांत है कनाडा का, इसने कनाडा से अलग होने की मांग कर दी, अलग होने की मांग कर दी। उसके बाद आपने 1988 में देखा कि वहाँ पे क्या है, पहला बहुसंस्कृतिवाद का कानून बना। ब्रिटेन में आप देखते हैं स्कॉटलैंड, ठीक है, ब्रिटेन के अंदर स्कॉटलैंड अलग हो गया। बेल्जियम में फ्लैंडर्स, स्पेन में कैटालोनिया इसके प्रमुख उदाहरण हैं जिन्होंने स्वायत्तता की मांग की थी या फिर उन्होंने बिल्कुल अलग होने की बात की थी राज्यों से multi-culturalism के आधार पे। इन समस्याओं का समाधान उदार लोकतंत्र के पास न होने के कारण बहुसंस्कृतिवाद दार्शनिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण हो गया। अब देखिए, उदार जो लोकतंत्र था, बेसिकली 1989 या 1990 के बाद आप देखते हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जब एक लिबरलिज्म, उदार लोकतंत्र या अमेरिका ही एक स्ट्रॉन्ग पक्ष बनकर रह गया था। लेकिन अमेरिका जैसे बड़े-बड़े देशों में जब भी, कनाडा जैसे देशों में जब ये समस्याएँ उत्पन्न होने लगी multi-culturalism के आधार पे, जब उसके पास कोई सॉल्यूशन नहीं था, लिबरल डेमोक्रेसी के पास जब इसका कोई सॉल्यूशन नहीं था, उसी के परिणाम स्वरूप बहुसंस्कृतिवाद एक आइडियोलॉजी बनके उभरा कि हम बहुसंस्कृतिवाद के आधार पे समाज को एकजुट कर सकते हैं, समाज का एकीकरण कर सकते हैं, समाज के अंदर जो रोष फैल रहा है उसको हम खत्म कर सकते हैं। बहुसंस्कृतिवाद से संबंधित विचारक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको पता होना चाहिए कि कौन सा थिंकर किस प्रकार के multi-culturalism के साथ जुड़ा है। सबसे पहले देखते हैं आइजिया बर्लिन। बर्लिन ने मूल्य बहुलवाद का सिद्धांत दिया। यह विभिन्न मूल्यों के बीच वाद विवाद के संदर्भ में है। वैल्यूज, अलग-अलग धर्म में, अलग-अलग जाति में, अलग-अलग संप्रदाय में अलग-अलग वैल्यूज होती है। उन सभी वैल्यूज को क्या है, मान्यता देना कहलाता है मूल्य बहुलवाद। कोई भी वैल्यू है, भले ही वो नर बलि की वैल्यू है, उसको भी नर बलि तो नहीं, पशु बलि की जो प्रथा है, तो पशु बलि की प्रथा को भी मान्यता देना ये राज्य का कर्तव्य होगा। इस तरीके से आइजिया बर्लिन ने कहा। उसके बाद आप देखते हैं जेरमी वॉल्ड्रॉन एवं सेला बेन हबीब, उत्तर औपनिवेशिक बहुसंस्कृतिवाद के साथ ये जुड़े हैं। नाम से ही पता लग रहा है पोस्ट कॉलोनियल multi-culturalism. ये मुख्यतः उदारवादी बहुसंस्कृतिवाद की आलोचना करते हैं। <coughs> सॉरी, इनका मानना है कि ये मुख्यतः लोगों की अलग-अलग सभ्यता को अपनी क्षमता से आ, को कम आंकते हैं, अतः एक विश्ववादी सभ्यता के उदय में रुकावट डालते हैं। अब पोस्ट कॉलोनियल जो multi-culturalism है, इनकी बेसिक मान्यता क्या थी कि जितने भी पोस्ट कॉलोनियल नेशन है, यानी उत्तर उपनिवेशिक नेशन है, जिनके ऊपर कभी ना कभी क्या है, कॉलोनीज बनाई गई थी, जैसे कि इंडिया है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यूरोप के मुकाबले ये अपने आप को हीन मानते हैं, क्योंकि यूरोपियन जो थे, अंग्रेज थे, उन्होंने यहाँ का जो कल्चर है उसको डोमिनेट करके रखा था और खुद को उन्होंने स्ट्रोंग माना था। तो इस तरीके से जेरमी वॉल्ड्रॉन और सेला बेन हबीब इसके साथ जुड़े हैं। विभिन्नता की राजनीति, ये इसके साथ जुड़े हैं यंग, और यंग के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ये एक आ, आ, लेडी थिंकर है, ठीक है, यंग, ठीक है। विभिन्नता की राजनीति, विभिन्नता की राजनीति का मतलब हु, हुआ पॉलिटिक्स ऑफ डाइवर्सिटी। नेक्स्ट आपके हैं मान्यता की राजनीति, मान्यता किसी चीज को देना, ठीक है, पॉलिटिक्स ऑफ वैलिडिटी आप इसको कह सकते हैं। वैलिडिटी तो नहीं बोल पाएंगे, मान्यता का आपने अंग्रेजी अनुवाद देख लेना है। उदार समतावादी बहुसंस्कृतिवाद, ये चार्ल्स टेलर है। मान्यता की राजनीति के साथ कौन है? चार्ल्स टेलर, और चार्ल्स टेलर एक समुदायवादी चिंतक हैं। उसके बाद आप देखोगे उदार समतावादी बहुसंस्कृतिवादी, ठीक है, यानी लिबरल इगैलिटेरियन मल्टीकल्चरलिस्ट, ये है विल किमलिका। संवाद आधारित बहुसंस्कृतिवादी, संवाद यानी डायलॉग बेस्ड मल्टीकल्चरलिस्ट, ये है भिखू पारेख। बहुसंस्कृतिवादी संविधानवादी यानी कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पे multi-culturalism की मान्यता देने वाले हैं तुली। इच्छा स्वतंत्रतावादी बहुसंस्कृतिवादी या नियोलिबरलिस्ट मल्टीकल्चरलिस्ट, ये है कुकुतास। ये प्रमुख चिंतक हैं जिन्होंने multi-culturalism की अलग-अलग शाखाओं को, अलग-अलग अवधारणाओं को विकसित करने में अपना योगदान दिया है। तो यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है ये है यंग, किमलिका, भिखू पारेख। तो चार्ल्स टेलर को तो हम पढ़ ही लेंगे जब हम समुदायवाद को पढ़ेंगे। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य यानी हिस्टोरिक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव क्या रहा है multi-culturalism का। तो बहुसंस्कृतिवाद से संबंधित विचारों को तीन चरणों में विभाजित किया जाता है। पहला चरण है समुदायवाद या इसे बहुलवाद भी कहा जाता है, और बहुसंस्कृतिवाद, यानी समुदायवाद का या बहुलवाद का संस्कृतिवाद में क्या योगदान है, बहुसंस्कृतिवाद में क्या योगदान है। और समुदायवाद जिसे हम कम्युनिटेरियनिज्म कहते हैं, कम्युनिटेरियनिज्म पहली विचारधारा है जिसने डेवलप की है multi-culturalism की थ्योरी। नेक्स्ट आपका है उदारवाद और बहुसंस्कृतिवाद। अब समुदायवाद ने जब चुनौती दी तो उदारवाद ने उसमें बचाव करने की कोशिश की कि नहीं, उदारवाद बहुसंस्कृतिवाद से बेटर है। तीसरा है राष्ट्रवाद या कॉस्मोपॉलिटन बहुसंस्कृतिवाद जिसे कहा जाता है, राष्ट्रवाद या कॉस्मोपॉलिटन। तो इनको एक एक करके देखने की हम कोशिश करते हैं और समझते हैं इनको कि क्या इनका योगदान है और किस तरीके से इन्होंने योगदान दिया है multi-culturalism में। तो सबसे पहले समुदायवाद। 1989 से पहले उदारवाद और समुदायवाद में एक वाद विवाद चल रहा था जो जॉन रॉल्स, माइकल सैंडल और चार्ल्स टेलर के साथ शुरू किया गया था।
उदारवाद के अनुसार व्यक्ति समुदाय से पहले है। जॉन रॉल्स ने कहा था आत्मन साध्य से पहले है। तो जॉन रॉल्स को जब हमने पढ़ा था, जॉन रॉल्स ने 1971 में a theory of justice book लिखी और उस बुक का जो बेसिक जो आधार बिंदु था या सेंट्रल जो उसका पॉइंट था वो था आत्मन साध्य से पहले है। आत्मन मीन्स इंडिविजुअल, इंडिविजुअल एंड से पहले है, यानी व्यक्ति समाज से पहले है। तो ये था सेंट्रल पॉइंट जॉन रॉल्स का। अब व्यक्ति समाज से पहले है तो व्यक्ति यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो गया और समाज को यहाँ पे गौण माने जाने लगा, समाज को यहाँ पे दूसरे दर्जे का माना जाने लगा। तो उसके प्रतिक्रिया स्वरूप क्या हुआ, जॉन रॉल्स की आलोचना में सबसे पहले माइकल सैंडल ने कहा कि ये आप क्या बोल रहे हो, समाज के बिना व्यक्ति कुछ भी नहीं है, यानी समुदायवाद पहले होगा, समुदाय पहले होगा और समुदाय के अंदर ही व्यक्ति अपनी स्वतंत्रता को सुरक्षित रख पाएगा। तो इन्होंने कहा यहाँ पे समुदायवाद के अनुसार समुदायवाद ने कहा साध्य आत्मन से पहले है, साध्य मतलब सोसाइटी इंडिविजुअल से पहले है। इसी आधार पर समुदायवाद ने बहुसंस्कृतिवाद का समर्थन किया। बहुसंस्कृतिवाद क्योंकि समाज में ही तो ये लागू करना है और समाज में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ग्रुप होंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एथनिसिटी होगी, ट्राइबल ग्रुप्स होंगे, तो उन सभी को क्या है, ग्रुप के आधार पे, समुदाय के आधार पे मान्यता मिलनी चाहिए, ना कि इंडिविजुअल व्यक्ति की। इंडिविजुअल क्या है, ये अराजकता का प्रतीक है। और ये माइकल सैंडल, चार्ल्स टेलर जो ये चिंतक है, बेसिकली ये उदारवाद के प्रारंभिक चिंतकों में से माने जाते हैं। इसी के चलते चार्ल्स टेलर ने कहा कि उदारवाद अल्पसंख्यक समुदाय की सुरक्षा नहीं कर सकता, इसलिए बहुसंस्कृति समुदायवाद में ही सुरक्षित रह सकती है। यानी मल्टीकल्चरल कल्चर जो है वो क्या है, मल्टीकल्चर मतलब एक से ज़्यादा जो धर्म के लोग हैं या कल्चर के लोग हैं वो कहाँ पे सुरक्षित रह सकते हैं, वो ओनली समुदायवादी विचारधारा के अंतर्गत ही सुरक्षित रह सकते हैं, क्योंकि उदारवाद एक व्यक्ति की स्वतंत्रता पे फोकस करता है और समुदायवाद संस्कृतियों की या समाज की आ, स्वतंत्रता पे। तो इस तरीके से समुदायवाद पहली विचारधारा है जिसने multi-culturalism का सपोर्ट किया। अब multi-culturalism का जब उदारवादियों ने सपोर्ट किया और उन्होंने उदारवाद को चैलेंज दिया तो उदारवाद ने भी प्रतिक्रिया स्वरूप अपने विचार देने शुरू किए और देखते हैं उदारवाद और बहुसंस्कृतिवाद को। उदारवाद स्वतंत्रता, समानता जैसे सिद्धांतों पर आधारित है, लेकिन यह समूह की स्वतंत्रता के विषय में मौन है। यानी किसी ग्रुप की लिबर्टी क्या होगी उसके बारे में लिबरलिज्म ने नहीं कहा, बल्कि इंडिविजुअल लिबर्टी के ऊपर इन्होंने ज़्यादा फोकस किया है।
इसी के चलते अल्पसंख्यकों ने बहुसंस्कृतिवाद के आधार पर इन अधिकारों की मांग उठाना शुरू किया कि multi-culturalism का सिद्धांत अपनाया जाए, जहां पे डिफरेंट डिफरेंट कल्चर को स्वतंत्रता और समानता जैसे सिद्धांतों को लागू करने दिया जाए। भाषा, धर्म, संस्कृति की रक्षा समुदायवाद के साथ साथ उदारवाद की भी आवश्यक आ, मूल आवश्यकता है। लेकिन जोसेफ राज बहुसंस्कृतिवाद का विरोध करता है क्योंकि कुछ संस्कृतियां अनुदारवाद को बढ़ावा देती है। तो जोसेफ राज बेसिकली ये लिबरल थिंकर में आप इनको लिबरल थिंकर के बीच आप इनको रख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, जो मांग उठाई थी भाषा के आधार पे, धर्म के आधार पे, संस्कृति के आधार पे, समुदायों ने, अलग-अलग जो कल्चर के लोग थे उन्होंने मांग उठाई कि हमें इसके आधार पे लिबर्टी दी जाए। तो जोसेफ राज ने इसकी आलोचना की और उन्होंने कहा बहुसंस्कृतिवाद क्योंकि सभी प्रकार की संस्कृतियों, जितने भी प्रकार के धर्म हैं, जितने भी प्रकार के ट्राइब हैं, जितने भी प्रकार के संप्रदाय हैं, ठीक है, क्योंकि सभी प्रकार की संस्कृतियों और उनकी रूढ़ियों को मान्यता देने के पक्ष को स्वीकार करता है। उनकी रूढ़ियां, उनके अच्छे विचार हो, उनके वो दकियानुसी विचार हो, सभी को पक्ष देने की ये मान्यता को का ये पक्षकार है। इसमें कुछ इस प्रकार की मान्यताएं भी होती है जो स्त्रियों को घरों और चूल्हे चौके तक सीमित रखना चाहती है और माता-पिता द्वारा चुने गए वर से विवाह करने जैसी प्रथाओं को स्वीकार करती है। तो ये क्या है, ये क्या है, चूल्हे चौके तक महिलाओं को सीमित रखा जा रहा है, अपनी मर्जी से वो शादी तक नहीं कर सकती है। तो इससे क्या होता है जोसेफ राज के अनुसार, इसके अनुसार व्यक्तिगत हितों और स्वतंत्रता को हानि पहुंचती है, महिलाओं के हितों को क्या है, हानि पहुंचती है multi-culturalism के द्वारा, क्योंकि multi-culturalism के अंदर क्या है, अलग-अलग रूढ़ियों को मान्यता दी जाती है। यहाँ पे मुस्लिम जो लॉ है वो कहेगा कि बुर्का पहनो, बुर्का पहनो तो इंडिविजुअल लिबर्टी के खिलाफ है, हिंदू में जाओ तो इंटरकास्ट मैरिज नहीं करने देंगे, तो वो भी एक प्रकार से इंडिविजुअल लिबर्टी के खिलाफ जा रहा है। तो इसी आधार पे इसलिए नारीवादी बहुसंस्कृतिवाद की आलोचना करते हैं। किमलिका कहते हैं, अब विल किमलिका जो है ये एक पुरुष है, महिला नहीं है, तो इसको अपने दिमाग में बिठा लेना है। विल किमलिका कहते हैं मैंने दो प्रकार के अधिकारों के मध्य भेद करना करने का प्रस्ताव किया है जिसकी मांग अल्पसंख्यक करते हैं। दो प्रकार के अधिकार जो अल्पसंख्यक मांग करते हैं वो किमलिका के अनुसार है। पहली, पहला जो अधिकार है प्रथम समूह, प्रथम में समूह के उसके स्वयं अपने सदस्यों के विरुद्ध अधिकार है। एक कम्युनिटी है, कम्युनिटी के अंदर जितने भी सदस्य हैं उनको कंट्रोल करने की पहला जो अधिकार समूह का होता है, जो समूह के आंतरिक मतभेद से रक्षा करने के लिए जरूरी है। ठीक है, तो विल किमलिका ने पहला अधिकार क्या बोला? पहला अधिकार बोला कि हमारा क्या है, ये जो सोसाइटी है, सोसाइटी के अंदर जितने भी आदमी है, हमारे जितने भी कम्युनिटी के लोग हैं, इनके बिहेवियर को हम कंट्रोल कर पाए, ताकि ये इंटरकास्ट मैरिज ना कर पाए, ताकि ये समाज के अंदर कुछ ऐसा काम ना कर पाए जो हमारे धर्म के खिलाफ जाता है। ठीक है, तो ये है पहली मांग। दूसरी मांग, दूसरे प्रकार के वे हैं जिनमें किसी समाज के विरुद्ध व्यक्ति या समूह के अधिकार होते हैं। तो दूसरा मांग क्या है? दूसरी मांग है कि ये जो इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल इस समाज के खिलाफ क्या है, समाज के खिलाफ अपने कुछ अधिकारों को सुनिश्चित कर पाए कि समाज उनकी इंडिविजुअल लिबर्टी को ख़त्म ना कर पाए। तो ये दो प्रकार के अधिकार बताए हैं विल किमलिका ने। अब तीसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है, यह है multiculturalism and nation building. सामान्य रूप से ऐसा माना जाता है कि एक उदारवादी राज्य धर्म और जातीय संस्कृति, सांस्कृतिक भिन्नता के प्रति तटस्थ होता है, न्यूट्रल होता है। यानी एक उदारवादी राज्य क्या है, धर्मनिरपेक्ष राज्य होता है। इसका अर्थ यह है कि राज्य का कोई आधिकारिक धर्म नहीं होता, इसलिए प्राथमिक स्थान के आधार पर उसकी कोई आधिकारिक संस्कृति भी नहीं हो सकती। इसलिए वो ये नहीं बोल सकता कि हम हिंदू कल्चर में विश्वास करते हैं, हम हिंदू आइडियोलॉजी में विश्वास करते हैं, क्योंकि वी आर लिबरल कंट्री, ठीक है, we are a liberal nation, जिसके अंदर सभी धर्मों को हम इक्वल मान्यता देते हैं। राज्य का कोई अपनी संस्कृति नहीं है, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है, तो उसका अपना कोई कल्चर भी नहीं होगा। संस्कृति को धर्म की तरह नागरिकों के आंतरिक जीवन का हिस्सा माना जाता है और राज्य इसमें कोई भी भूमिका नहीं निभाता। माइकल वॉल्जर कहते हैं कि इस अर्थ में संयुक्त राज्य अमेरिका आदर्श उदारवादी राज्य के समीप है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए बनता है। माइकल वॉल्जार के अनुसार, माइकल वॉल्जार बेसिकली ये कम्युनिटेरियन यानी समुदायवादी चिंतक है। इन्होंने कहा कि अमेरिका एक आदर्श उदारवादी राज्य के समीप है क्योंकि इसमें संवैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त कोई आधिकारिक भाषा नहीं है और प्रवासियों के लिए अमेरिकी बनने के लिए केवल एक शर्त है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान में प्रतिस्थापित प्रजातंत्र एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के राजनीतिक मूल्यों को वे समझे। तो माइकल वॉल्जार का विरोध करते हैं किमलिका, और किमलिका कहते हैं, किमलिका इस परिकल्पना को नहीं मानते।
उन्होंने बताया कि उदारवादी राज्य ने राष्ट्र निर्माण के किसी न किसी बिंदु पर राष्ट्रीय संस्कृति को फैलाने का प्रयास किया, जो अवसरों, विश्वासों एवं एकात्मकता जैसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय लक्ष्यों में लाभदायक हो सके। ठीक है, कोई भी बिंदु, वो इंडिया आप देख लीजिए, वो अमेरिका आप देख लीजिए, वो रूस आप देख लीजिए, जर्मनी आप देख लीजिए, कोई भी नेशन हो जिसने आज अपने आप को मल्टीकल्चरलिस्ट नेशन घोषित किया है, उसने कहीं ना कहीं एक पॉइंट, एक बिंदु के ऊपर अपने आप को क्या है, अपने आप को धर्म के आधार पे एक एकजुट किया था, भाषा के आधार पे एकजुट किया था। जर्मनी के अंदर आप देखोगे यहूदियों का जिस तरीके से नरसंहार किया गया और आर्यन रेस को वहाँ पे क्या है प्रमुख माना गया। तो ये एक एग्जाम्पल है। Will Kymlicka कहते हैं कि ऐसा नहीं है जैसा कि माइकल वोल्जार कह रहे हैं कि अमेरिका एक प्योर मल्टीकल्चरलिस्ट स्टेट है, क्योंकि अमेरिका के अंदर 50 से कम वर्ष के प्रवासियों को नागरिकता प्रदान करने के लिए अंग्रेजी भाषा भाषा सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, और स्कूलों में भी अनिवार्य रूप से अंग्रेजी को पढ़ना पड़ता है। तो अंग्रेजी को जब पढ़ना पड़ता है तो इससे क्या होगा, क्योंकि अंग्रेजी बहुसंख्यकों की भाषा है जो नंबर में ज़्यादा है। कई भाषाई अल्पसंख्यक हानिप्रद स्थिति में होते हैं। अल्पसंख्यकों को राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया में हानिप्रद स्थिति का प्रतिकार करने के लिए विभिन्न नीतियां अपनानी पड़ती है। वो कई बार धरने प्रदर्शन करने लग जाते हैं कि हमारी भाषा को भी मान्यता दी जाए दी जाए और हमें भी क्या है अपना इक्वल अपॉर्चुनिटी समाज के अंदर दी जाए। तो will Kymlicka के अनुसार अमेरिका भी एक प्योर मल्टीकल्चरलिस्ट स्टेट नहीं है। कुछ देशों में अल्पसंख्यक धर्म आधारित है, कुछ में प्रजाति तो कुछ में भाषाई आधार पे। अतः हम कह सकते हैं कि बहुसंस्कृति को अगर सकारात्मक रूप में लिया जाए तो ये राष्ट्र निर्माण में सहायक हो सकता है, और यदि अल्पसंख्यक स्वयं को दूसरे दर्जे का समझेंगे तो ये राष्ट्र को तोड़ भी सकते हैं और राष्ट्र के खिलाफ आंदोलन भी और क्रांतियां भी हो सकती है। अब यहाँ पे देख लेते हैं बहुसंस्कृतिवाद का पश्चिमी मॉडल। पश्चिमी प्रजातंत्र में पाए जाने वाले पांच प्रकार के जातीय समूहों की प्रतिक्रियाओं के द्वारा will Kymlicka बहुसंस्कृतिवाद के पांच मॉडलों की चर्चा करते हैं। पहला मॉडल है अल्पसंख्यक मॉडल। राष्ट्रीय अल्पसंख्यकों को किमलिका दो श्रेणियों में विभाजित करते हैं, उपराज्य राष्ट्र एवं देशज लोग। उपराज्य राष्ट्र वे राष्ट्र हैं जिनके पास वर्तमान में कोई राज्य नहीं है, परंतु पिछले काल में या फिर विगत काल में उनके पास राज्य हो सकता था। देशज लोग वे हैं जिनकी पारंपरिक भूमि उपनिवेशकों द्वारा अधिकृत कर ली गई थी और जिन्होंने शक्ति अथवा संधि के कारण उस राज्य का हिस्सा बनना स्वीकार किया।
दूसरा इन्होंने मॉडल दिया अप्रवासी का मॉडल। अप्रवासी समूह वे समूह हैं जिन्होंने अपनी मातृभूमि त्याग दी है और अधिकतर आर्थिक कारणों से, परंतु कभी-कभी राजनीतिक कारणों से दूसरे समाज में रह रहे हैं। इन समूहों को दो दलों में विभक्त किया जा सकता है, एक वे जिनके पास नागरिक बनने का अधिकार है और दूसरा वो जिनके पास नागरिक बनने का अधिकार नहीं है। ठीक है, तो ये पहले प्रकार के अल्पसंख्यक जो है ये मल्टीकल्चरलिस्ट का क्या है, निर्माण करते हैं। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर उपराज्य राष्ट्र और देशज लोग आते हैं। दूसरा आपका है अप्रवासी। अप्रवासी जो कि किसी दूसरे देश में बसे हैं और वहाँ पे एक समूह का निर्माण करते हैं और वहाँ पे क्या है, डिमांड करते हैं अपने कल्चर को आ, आ, बचाने की। ठीक है, और यहाँ पे क्या है, दो प्रकार के नाग लोग होते हैं जिनके पास नागरिक बनने का अधिकार है। जैसे इंडिया के अंदर ये एनआरसी सीएए जो लागू किया गया है उसके आधार पे जो छह धर्म है, छह धर्म के लोगों को नागरिक बनने का अधिकार होगा, लेकिन मुस्लिम धर्म के लोगों को नागरिक बनने का अधिकार नहीं होगा जो पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह से आएंगे। ठीक है, तीसरा इन्होंने बताया प्रजाति जातीय समूह, एथनिक ग्रुप्स, जैसे अफ्रीकी अमेरिकी, अफ्रीकी देशों के वंशज हैं जिन्हें सत्रहवीं व उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य संयुक्त राज्य में लाया गया था। दास प्रथा के अंतर्गत आश्रितों को नागरिक के रूप में नहीं देखा जाता था, यहाँ तक इन्हें मनुष्य भी नहीं माना जाता था। तो ये हालांकि सत्रहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर अमेरिका में ले जाए गए थे, लेकिन जो वहाँ पे चाय के बागान थे, वहाँ पे क्या है, चाय के बागान या फिर सेब के बागान हैं, वहाँ पे इन लोगों को बसाया गया था और धीरे-धीरे क्या है, इनके समूह बनने लगे। और जब इनके समूह बनने लगे तो ये एथनिक ग्रुप क्या है, अमेरिकन से अलग थलग थे, क्योंकि ब्लैक थे, ब्लैक स्किन वाले, तो इन्होंने क्या है, एक अलग से एथनिक ग्रुप का निर्माण किया और multi-culturalism के नाम पे इन्होंने भी क्या है, डिमांड करना वहाँ पे शुरू किया। चौथे प्रकार है पृथकतावादी जातीय धार्मिक समूह। नाम से ही पता लग रहा है, जो कि राज्य से अलग होने चाहते हैं, ये जाति के आधार पे हो सकते हैं या धार्मिक आधार पे हो सकते हैं। पृथकतावादी जातीय धार्मिक समूह अधिकतर अप्रवासी बहुसंख्यकों के साथ एकीकृत होना चाहते हैं, यानी ये क्या है, वहां के लोकल लोगों के साथ एकीकृत होना चाहते हैं या फिर अप्रवासी बहुसंख्यकों के साथ एकीकृत होना चाहते हैं। यानी अप्रवासी बहुसंख्यक जो कि बाहर से आए हैं उन लोगों के साथ ये मिलना चाहते हैं और उन लोगों के साथ मिलकर ये अलग से अपना एक राज्य बनाना चाहते हैं। लेकिन कुछ छोटे अप्रवासी समूह ऐसे भी हैं जिन्होंने स्वेच्छा से राजनीति व नागरिक सॉरी स्वेच्छा से राजनीति व नागरिक समाज से पृथक रहना चाहते हैं। इन समूहों का धर्म विज्ञान आधुनिकता के साथ किसी भी प्रकार के संपर्क से बचने की अपेक्षा ये करता है। ऐसे समूह जैसे कि आप देखते हो अमीश अथवा हैसिडिक यहूदी उत्तरी अमेरिका में उत्पीड़न से बचने के लिए शरणार्थी बने हुए हैं। इसके साथ आप इराक के अंदर कुर्दिस्तान की जो मांग देखते हैं वो भी पृथकतावादी जातीय धार्मिक समूह का एक एग्जाम्पल है कि इराक के अंदर कुर्दों ने अलग से एक कुर्दिस्तान बनाया है। जेरूसलम के अंदर आप देखते हैं तो वहाँ पे आपके ईसाई आपको देखने को ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, पहले पैलेस्टाइन आप देखते हैं, पैलेस्टाइन के अंदर आपको यहूदी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। पांचवें टाइप के इन्होंने बताए जो कि अल्पसंख्यक का निर्माण करते हैं बहुसंस्कृतिवाद में, वो है विदेशी। यह वह समूह है जिन्हें वास्तविक अर्थ में कभी नागरिक बनने का अधिकार नहीं दिया गया। ये समूह विभिन्न प्रकार के लोगों से बना है। कुछ नियमित प्रवासी है जैसे अवैध प्रवासी, और कुछ स्थायी प्रवासी है जैसे अतिथि, श्रमिक इत्यादि। प्राचीन यूनानियों से शब्दावली उधार लेते हुए माइकल वॉल्जार माइकल वॉल्जार ने इन्हें मैटिक्स अथवा अन्य देश के निवासी की संज्ञा दी। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, what do you mean by metics? Metics का क्या अभिप्राय है और मैटिक्स शब्द किसने यूज किया विदेशियों के लिए? तो यह है माइकल वॉल्जार। लिया कहाँ से है? प्राचीन यूनानियों, एरिस्टोटल, प्लेटो से। ठीक है। बहुसंस्कृतिवाद का सैद्धांतिक पक्ष। समुदायवादी विचारधारा में तात्कालिक योगदान के रूप में बहुसंस्कृतिवाद के आयरिस एम यंग, यंग जो मैंने पहले आपको बताया था, इनका पूरा नाम है आयरिस एम यंग व भीखू पारेख जैसे अनेक समर्थक हैं। और जो आयरिस एम यंग है प्रजातांत्रिक सिद्धांतवादी है, डेमोक्रेटिक थ्योरिस्ट है, डेमोक्रेसी के आधार पे multi-culturalism की इन्होंने बात की है। आयरिस एम यंग तर्क देती है कि सामाजिक समूह हमारी पहचान को आकार दे, देने वाले संदर्भ प्रदान करते हैं। यानी सामाजिक समूह डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो कम्युनिटी होती है वो हमारी आइडेंटिटी को एक पहचान देते हैं कि हमारी अलग आइडेंटिटी है, हम लोग मुस्लिम हैं, हम लोग हिंदू हैं, ठीक है, जिसका वे एक हिस्सा होते हैं। उसके समूह के साथ अन्य लोगों द्वारा किए जाने वाला व्यवहार व्यक्तियों को प्रभावित करता है। पहचान एक सोशल आइडेंटिटी है, ठीक है, पहचान क्या है? एक सामाजिक संरचना है और अनेकतावादी समाज में बहुविधा प्रभाव होते हो, होते हैं जो पहचान को आकार देते हैं। अब माइकल यंग बेसिकली क्या है, डेमोक्रेटिक थ्योरी की बात कर रहे हैं, तो कर रही है, ये एक लेडी है, ठीक है, ये एक प्रजातांत्रिक सिद्धांतवादी है, इसलिए इन्होंने क्या बोला कि मल्टी multi-culturalism के अंदर क्या है, लोगों को उनके अधिकार होने चाहिए, उनको स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वो किस प्रकार के धर्म को अपनाए, किस प्रकार के जाति समूह को अपनाए या किस प्रकार के कल्चर को वो अपनाए, ठीक है। ये Michael Young sorry Iris Young ने बात की है। यंग की भांति भिखू पारिख भी सामाजिक व्यक्तिगत स्वतंत्रता को प्राथमिकता देते हैं, परंतु उनकी संस्कृति की धारणा यंग की धारणा से अधिक कठोर है। कठोर है उनकी धारणा multi-culturalism की, क्योंकि वे मानते हैं कि संस्कृति का चरित्र ऐसा है कि ये उत्तराधिकार में मिलती है। स्वयं वो स्वयं चयनित प्रथाओं अथवा जीवन शैलियों को स्वीकृत नहीं करते हैं कि कल्चर तो हमें पूर्वजों से मिलता है, हमारे पुरखों से मिलता है, तो कल्चर में हम कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। जैसे हिंदू धर्म के अंदर होता है कि जाति तो भाई जन्म से मिलती है, माँ बाप की जो जाति है वही आपकी होगी, आप उसको चेंज नहीं कर पाओगे। तो इस प्रकार की बात करते हैं भिखू पारेख, जबकि आयरिस एम यंग बात करते हैं कि आप चेंज कर सकते हैं अपनी एथनिक आइडेंटिटी, आप जिस ग्रुप में चाहो उस ग्रुप में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये दो चिंतक हमने यहाँ पे देखे। उसके बाद यहाँ पे बहुसंस्कृतिवाद के प्रकारों की अगर बात करें तो बेसिकली तीन टाइप का multi-culturalism होता है। पहला उदार व कठोर बहुसंस्कृतिवाद, इसको छह टाइप में आप डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला होता है उदार व कठोर बहुसंस्कृतिवाद। उदार बहुसंस्कृतिवाद समानता और उसमें सहभागी होने तक सीमित रहता है, लेकिन कठोर बहुसंस्कृतिवाद में अंतरक्रिया में समानता पर बल दिया जाता है, यानी होमोजेनिटी के ऊपर इसमें क्या है, फोकस किया जाता है, यानी एक प्रकार के ग्रुप को ही मान्यता दी जाएगी कठोर के अंदर, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया को एक हिंदू राष्ट्र बनाया जाएगा तो ये क्या होगा, ये एक कठोर बहुसंस्कृतिवाद का एग्जाम्पल होगा, क्योंकि यहाँ पे समानता पे बल दिया जा रहा है, ओनली हिंदू, ओनली हिंदू की यहाँ पे बात की जाएगी, जबकि उदार बहुसंस्कृतिवाद में सहभागी होने का अवसर दिया जाता है। ये एक पार्टिसिपेटरी टाइप का होता है कि इसमें हर धर्म के, हर जाति के, हर संस्कृति के लोग इक्वली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया व ब्रिटेन उदार बहुसंस्कृतिवाद के उदाहरण हैं। भारत में कठोर बहुसंस्कृतिवाद की प्रवृत्ति पाई जाती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल अगर आपसे पूछे जाएं। वैधानिक तथा वास्तविक बहुसंस्कृतिवाद, इसे आप कह सकते हैं लीगल तथा एक्चुअल multi-culturalism. वैधानिक बहुसंस्कृतिवाद को राज्य की नीतियों तथा कानूनों द्वारा संरक्षण दिया जाता है, लीगल के द्वारा, यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बात की गई है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है और राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, सभी धर्म धर्मों को इक्वल ट्रीट किया जाएगा, तो इसे कहा जाता है वैधानिक बहुसंस्कृतिवाद।
जबकि वास्तविक बहुसंस्कृतिवाद में सामाजिक संस्कृति का बहुसांस्कृतिक होना ही प्रमुख है। एक्चुअल में क्या है, एक्चुअल में होता क्या है, एक्चुअल में संस्कृति के आधार पे ही उसे बहुसंस्कृतिवादी कहा जाता है, भले ही कॉन्स्टिट्यूशन में वो बात कही गई हो या ना कही गई हो। तीसरे प्रकार के होते हैं, यह है बहुलवादी तथा विशिष्टतावादी बहुसंस्कृतिवादी। बहुलवादी हमने पहले भी देख लिया है, ठीक है, जिसे आप कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं। कॉस्मोपॉलिटन का बेसिकली मतलब क्या होता है, जो पूरी दुनिया के अंदर विश्व भ्रातृत्व की बात करते हैं, पूरे दुनिया के कल्चर्स को, पूरे दुनिया के धर्मों को एकीकृत करना चाहते हैं, उन्हें कहा जाता है कॉस्मोपॉलिटन, ठीक है। तो बहुलवादी बहुसंस्कृतिवाद में विभिन्नताओं के संरक्षण पर बल दिया जाता है, यानी डाइवर्सिटी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी की बात की जाती है बहुलवादी multi-culturalism में, जबकि विशिष्टतावादी बहुसंस्कृतिवाद विभेदक विशेषताओं को बनाए रखने के लिए सक्रिय है। यानी विशिष्टता मतलब स्पेसिफिक multi-culturalism, जो कि स्पेसिफिक इनइक्वालिटी, स्पेसिफिक जो उसका कल्चर है उसको बनाए रखने की बात करता है। बहुसंस्कृतिवाद की अवधारणा की विशेषताएं, तो इसकी सबसे पहली जो विशेषता है वो है गैर विभेदीकरण का आदर्श। इसके अनुसार बहुसंस्कृतिवाद भेदभाव का विरोधी है। ये अल्पसंख्यक समुदायों के प्रति भेदभाव को न्यूनतम तथा गैर विभेदीकरण को प्रोत्साहित करता है, यानी डिफ्रेंशिएशन ना किया जाए कल्चर के आधार पे किसी के साथ भी, डिफ्रेंशिएशन मीन्स विभेद ना किया जाए, किसी के साथ शोषण ना किया जाए। सेकंड है सांस्कृतिक विविधता का संरक्षण। कल्चरल डाइवर्सिटी को क्या है, ये संरक्षित करना चाहते हैं, प्रिजर्व करके रखना चाहते हैं। तीसरा है समाज की अपेक्षा समूह को महत्व, ये सोसाइटी की अपेक्षा ग्रुप को महत्व देते हैं। I hope आपको पता होगा सोसाइटी और ग्रुप में क्या अंतर है। एक सोसाइटी होती है, सोसाइटी में डिफरेंट टाइप के कास्ट के, कलर के, क्रीड के लोग रहते हैं। सोसाइटी के अंदर हिंदू भी रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं, लेकिन समूह बेसिकली स्पेसिफिक होमोजेनिटी के आधार पे बना होता है, सजातीयता के आधार पे बना होता है। अब यहाँ पे दो चीज़ें आपको मैं क्लियर कर दूं, I hope आपको कंफ्यूज, कंफ्यूजन हो रही होगी। ये आपका होता है होमोजेनिटी, और ये अक्सर रिसर्च में भी पूछा जाता है होमोजेनिटी, और दूसरा होता है हेट्रोजेनिटी। हेट्रोजेनिटी, होमोजेनिटी का मतलब होता है सजातीयता, सजातीयता यानी जहां पे एक जैसे लोग लेते रहते हैं, एक ही धर्म के लोग रहते हैं, एक ही प्रकार के लोग रहते हैं। जैसे कि <clears throat> आपने देखा होगा आ, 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 पाकिस्तान पाकिस्तान एक थियोक्रेटिक स्टेट है, वहाँ पे होमोजेनिटी ज़्यादा पाई जाती है क्योंकि वहाँ पे मुस्लिम धर्म के ज़्यादा लोग रहते हैं। हेट्रोजेनिटी आप इंडिया में देख सकते हैं। हेट्रोजेनिटी का मतलब होता है जहाँ पे विभिन्न विभिन्न जाति, विभिन्न विभिन्न प्रजाति के लोग रहते हैं, अलग अलग प्रकार के लोग रहते हैं। तो हेट्रोजेनिटी, होमोजेनिटी और हेट्रोजेनिटी आई होप आपको समझ आ गया होगा। तो संपूर्ण समाज की अपेक्षा multi-culturalism विभिन्न समूहों को प्राथमिकता देता है और उसके आधार पर सभी को समान अधिकार देने के पक्ष की यह बात करता है। उदारवादी बहुसंस्कृतिवादी विचारकों को यहाँ पे देखते हैं। बेसिकली हम भिखू पारेख और विल किमलिका को यहाँ पे देखने वाले हैं क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विल किमलिका प्रमुख उदारवादी सिद्धांतकार हैं। इनके विचार, इनकी पुस्तक बहुसंस्कृतिवादी नागरिकता यानी multi culturalism multiculturalist list citizenship अल्पसंख्यक अधिकारों के सिद्धांत 1955 में संकलित है। तो ये कई बार बुक भी इनकी पूछी गई है, multiculturalism सिटीजनशिप। इनके अनुसार उदारवाद का विकास बहुसंस्कृतिवाद में होना प्राकृतिक है तथा उदारवाद ही बहुसंस्कृतिवाद के सिद्धांतों को मान सकते हैं। <clears throat> अब यहाँ पे देखिए, समुदायवाद ने बेसिकली उदारवाद की आलोचना की थी कि उदारवाद कभी भी multi-culturalism को सपोर्ट नहीं कर सकता। तो उन समुदायवादियों की आलोचना करने के लिए विल किमलिका ने यह सिद्धांत दिया और उन्होंने कहा कि उदारवाद के अंदर ही, उदारवाद के अंदर ही multi-culturalism सुरक्षित रह सकता है। कैसे? इन्होंने कहा उदारवाद का जो ऑपोजिट होता है वो होता है अनुदारवाद। उदारवाद वैसे होता नहीं है, उदारवाद का ऑपोजिट अगर आप मान के चलो तो वो अनुदारवाद को मान के चल सकते हैं। उदारवाद क्या है? उदारवाद इक्वालिटी और लिबर्टी के ऊपर आधारित है, जबकि अनुदारवाद, अनुदारवाद यानी कंजर्वेटिज्म रूढ़िवाद के ऊपर आधारित है। तो कल्चर क्या है? कल्चर रूढ़िवाद के ऊपर आधारित होता है। कल्चर क्या है? कल्चर रूढ़िवाद के ऊपर तो आधारित होता है, धर्म किसके ऊपर आधारित होता है? तो उन्होंने कहा अगर विभिन्न संस्कृतियों को इक्वल मानना है तो आपको क्या है, आपको लिबरलिज्म को मानना पड़ेगा क्योंकि डाइवर्सिटी को प्रधानता देता है। इन्होंने अल्पसंख्यकों को कुछ विशेष अधिकार देने की वकालत की, जैसे प्रतिनिधित्व का विशेषाधिकार, जो कि only and only liberal democracy में पॉसिबल है। दूसरा, इन्होंने कहा स्वशासन का अधिकार यदि सजातीय समूह एक भूभाग में केंद्रित हो, यानी अगर वो किसी एक भाग के ऊपर केंद्रित है जो सजातीय या फिर कोई एथनिक ग्रुप या कोई कल्चर किसी एक भूभाग के ऊपर है, यहाँ पे उनकी प्रधानता ज़्यादा है, तो उनको क्या है, स्वशासन का अधिकार दिया जाना चाहिए। उसी के चलते भारत में धारा 370 दी गई थी, क्योंकि कश्मीर के अंदर एक भूभाग के ऊपर एक कल्चर के लोग ज़्यादा थे। ठीक है, बहुसजातीय अधिकार, इसका अर्थ है अल्पसंख्यकों को उनके सांस्कृतिक अधिकार देना। और ये तीनों क्या है, ये तीनों कहाँ पे, ओनली लिबरल डेमोक्रेसी में ही पॉसिबल है। कंजर्वेटिज्म में ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो तो धर्म के आधार पे रूढ़ियों पे चलेगा, वो किसी को स्वतंत्रता देने के कभी पक्ष में ही नहीं होगा। किमलिका के अनुसार ये अधिकार केवल नागरिकों, राष्ट्रीय अल्पसंख्यकों तक सीमित किया जाना चाहिए तथा इन अधिकारों को अप्रवासी तथा शरणार्थियों को ना दे दिए जाने की इन्होंने बात की। यानी ये किसको दिए जाने चाहिए? जो देश के नागरिक है और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक है। अगर विदेशियों और शरणार्थियों को आपने ये अधिकार दे दिए, तीनों अधिकार, तो वो क्या करेंगे? भारत के ऊपर आक्रमण, भारत के ऊपर कब्जा कर लेंगे कि हम क्या है, हम अफगानिस्तान से आए हैं और हम यहाँ पे अप्रवासी है, दस साल से रह रहे हैं, इसलिए हमें क्या है, अपना नेता चुनने का यहाँ पे अवसर दिया जाए। तो ये पॉसिबल नहीं है किमलिका के अनुसार। नेक्स्ट आपके चिंतक है भीखू पारेख। इनकी प्रमुख पुस्तक है बहुसंस्कृतिवाद पर पुनर्विचार। ठीक है, multi culturalism के ऊपर इन्होंने क्या है, रिविजिट करने की कोशिश की है। इन्होंने किमलिका के विचारों का विरोध किया। देखिए, विल किमलिका का विरोध किसने किया? भीखू पारेख ने। भीखू पारेख ने कहा कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यकों तथा अप्रवासी व शरणार्थियों के बीच भेदभाव करना उचित व न्यायसंगत नहीं है। जैसा कि यहाँ पे इन्होंने क्या है, विल किमलिका ने अंतर किया था, इस आधार पे इन्होंने इसकी आलोचना की है। उन्होंने इस बात का भी खंडन किया कि बहुसंस्कृतिवाद केवल उदार समाज का ही अंग है। इनका मानना था कि उदारवादियों के विचार स्वयं के बारे में श्रेष्ठता से ग्रसित है। उदारवादियों के विचार क्या है? स्वयं के बारे में श्रेष्ठता से ग्रसित है। वो कहते हैं कि उदारवाद ही सबसे अच्छी विचारधारा है, जैसे विल किमलिका कह रहे थे। तो इन्होंने कहा कि भाई तुम अपने आप को कुछ ज़्यादा ही अच्छा मानते हो, एक्चुअल में आप उतने अच्छे नहीं हो। ठीक है, इन्होंने संस्कृतियों के मध्य संवाद का समर्थन किया, तो इन्हें क्या है, संवाद आधारित multi-culturalism के साथ जोड़ा जाता है। यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो कल्चर है उनके बीच सद्भाव कब आएगा, उनके बीच यूनिटी कब आएगी, जब वो डायलॉग करेंगे एक दूसरे के साथ, एक ही क्षेत्र में रहकर जब वो आदान प्रदान करेंगे, जब वो वहाँ पे इंटरकास्ट मैरिज करेंगे, तभी सद्भाव वहाँ पे आ सकता है। तो ये भीखू पारेख का एक प्रमुख योगदान रहा है multi-culturalism में। बहुसंस्कृतिवाद की आलोचना सबसे लास्ट में देख लेते हैं। बहुसंस्कृतियों सॉरी बहुसंस्कृतिवादियों द्वारा संस्कृति को समानतावाद के साथ सम्मिलित करने पर उदारवादियों ने गंभीर आपत्ति जताई है।
सबसे पहले सबसे प्रमुख चिंतक है ब्रायन बेरी, जिन्होंने Multi-culturalism को चारों तरफ से चुनौती देने की कोशिश की। जितने भी प्रकार के मल्टीकल्चरलिस्ट हमने पढ़े चिंतकों के अंदर, सभी की आलोचना ब्रायन बेरी ने की है, सभी की, वो किमलिका हो, वो यंग हो, वो भिखू पारेख हो, ठीक है, वाल्डेन हो, सभी की आलोचना ब्रायन बेरी ने की है और सभी प्रकार के बहुसंस्कृतिवाद की आलोचना इन्होंने की है। ब्रायन बेरी की पुस्तक कल्चर एंड इक्वालिटी में इसकी कड़ी समालोचना पाई जाती है। साइमन कैनी ब्रायन के दृष्टिकोण का सार प्रस्तुत करता है और चार मूल विशेषताओं की रूपरेखा प्रस्तुत करता है। यानी इन चार विशेषताओं से हम समझ सकते हैं कि ब्रायन बेरी आखिर चाहते क्या है। सबसे पहला, वह नागरिकों व राजनीतिक स्वतंत्रता के उदारवादी कार्यक्रम का समर्थन करते हैं। पहली चीज ये क्या है, समुदायवाद का यहाँ पे ये विरोध करते हैं। समुदायवादी चार्ल्स टेलर हो, समुदायवादी माइकल सैंडल हो, जितने भी चिंतक बहुसंस्कृतिवाद की समुदायवाद के आधार पे वकालत करते थे, उनकी इन्होंने इसमें आलोचना कर दी। दूसरा, वह राज्य की तटस्थता के आदर्श का समर्थन करते हैं, यानी वो क्या है, नियो लिबरल थिंकर को समर्थन देते हैं, स्वच्छंदतावाद को ये समर्थन देते हैं और तटस्थता के आदर्श को जब ये स्वीकार करते हैं तो राज्य किसी भी प्रकार से, किसी भी प्रकार से बहुसंस्कृतिवाद का समर्थन नहीं करेगा। ठीक है। तीसरा, समस्त नागरिकों को समान उदारवादी अधिकार, समान उदारवादी अधिकार देने के ये पक्ष में है। जितने भी नागरिक हो, कल्चर के आधार पे नहीं, उनको इक्वल राइट, जिसे यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा जाता है, इस प्रकार की व्यवस्था आपको करनी चाहिए, ना कि संस्कृतियों को अलग-अलग अधिकार देने चाहिए, जैसा कि लिबरलिज्म अक्सर करता है। चौथा, बेरी अपने उदारवादी विचारों को पश्चिमी प्रजातंत्र तक सीमित न रखकर वैश्विक आधार पर लागू करना चाहता है, यानी पूरी दुनिया में इसको ये लागू करना चाहता है। बहुसंस्कृतिवाद की आलोचना करने की प्रक्रिया में ब्रायन बेरी एक दार्शनिक सिद्धांत को प्रारंभ करते हैं, जिसमें पिछली दो शताब्दियों प्रबोधन यानी एनलाइटमेंट और प्रतिबोधन यानी एंटी एनलाइटमेंट में विभाजित करते हैं। इन्होंने क्या है, इन्होंने कहा कि अगर हमें अच्छे से समझना है चीज़ों को तो हम उसको जागरण, पुनर्जागरण और पुनर्जागरण विरोधी, या फिर आप कह सकते हैं एनलाइटनमेंट। एनलाइटनमेंट होता है जो आपकी आ, आ, विवेक से जुड़ी हुई जो एक धारणा है, ठीक है। तो इन्होंने क्या है, प्रबोधन का प्रतिनिधित्व करने वाले लोगों में रखा जॉन लॉक को, जेएस मिल, जॉन रॉल्स और स्वयं बेरी जैसे लेखक प्रबोधन का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी इन्हें कहा जाता है एनलाइटनमेंट, एनलाइटनमेंट वाले दार्शनिक, जिन्होंने लोगों को जागृत करने की कोशिश की और एंटी एनलाइटनमेंट में इन्होंने रखा Edmund Burke, Hegel, Michael Oakeshott, Michael Walzer, Kymlicka, Charles Taylor, Iris Young एवं भिखू पारेख। इसमें से पहला समूह उदारवाद का प्रतिनिधित्व करता है। पहला समूह जो हमने ये देखा ये क्या है? उदारवाद का प्रतिनिधित्व करता है। और दूसरा समूह रूढ़िवाद का प्रतिनिधित्व करता है। तो ये रूढ़िवादी चिंतक है प्रमुख। समुदायवाद, सॉरी, इसमें से पहला क्या है? रूढ़िवाद। पहला जो है ये उदारवाद का प्रतिनिधित्व करता है और दूसरे के अंदर आप देखोगे इसमें रूढ़िवादी है एडमंड बर्क, माइकल ऑक्शॉट, ठीक है। और इसमें आप समुदायवाद को भी देखते हैं जो कि हीगल, हीगल बेसिकली नहीं है, इनको आप आदर्शवादी के अंदर रखते हैं, Michael Walzer, Kymlicka, Charles Taylor, Iris. तो आप ये कह सकते हैं, ब्रायन बेरी ने कहा कि जो ये दूसरा समूह है ये रूढ़िवाद, समुदायवाद और बहुसंस्कृतिवाद के मिश्रण के रूप में है। अतः बेरी के लिए बहुसंस्कृतिवाद एक अव्यवस्थित, असंगत और घातक मत है जो सोसाइटी का कभी भला नहीं कर सकता। बहुसंस्कृतिवाद एक सुसंगठित विचारधारा अथवा सिद्धांत नहीं है। राजनीतिक आंदोलन के रूप में ये 1970 के दशक में प्रारंभ हुआ और एक सिद्धांत के रूप में इसका दीर्घ इतिहास नहीं है। कहा जाता है कि समुदायवाद से ये उत्पन्न हुआ है। तो इस तरीके से आलोचना की गई multi-culturalism की ब्रायन बेरी के द्वारा। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हमने बेसिकली multi-culturalism का जो थियोटिकल पार्ट था उसको अच्छे से समझने की कोशिश की। आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thank you, thank for watching.